ओम नमः। आज मैं आपको ओम का ध्यान किस तरह से करें उसके बारे में समझाने जा रहा हूं। आप ध्यान में बैठते हैं, पांच प्रॉब्लम आप फेस करते होंगे। नंबर वन, ध्यान में आप ज़्यादा देर तक बैठ नहीं पाते होंगे, एक। नंबर दो, ध्यान में आपको कभी-कभी नींद आ जाती होगी, दो। नंबर तीन, रोज ध्यान में बैठना मुश्किल रहता होगा और कभी-कभी आपका ध्यान महीनों तक आप नहीं कर पाते, ऐसा अवसर आता होगा। चार, मेंटली या फिजिकली आप डिस्टर्ब होते हैं तब आप ध्यान नहीं कर पाते हैं। और पांच और आखिरी मुद्दा कि आपका खुद का ध्यान पर से विश्वास कभी-कभी डगमगा जाता होगा। ये पांच चीज़ें ऐसी है जो कॉमन है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि किस तरह से ध्यान पर हम फोकस करें। तो क्या फोकस करना है, क्या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं कि रोज आपको ध्यान करने के लिए आनंद दे, आपके दिमाग में सेरोटोनिन और डोपामाइन इतना बढ़े कि आप ध्यान करने के लिए उत्सुक हो जाए, आनंदित हो जाए, आपकी आंखें और आपकी बॉडी की एनर्जी ऐसी हो जाए कि भाई ब-, मुझे ध्यान करना है आधा घंटा, पंद्रह मिनट, और मैं पूरे मन से, पूरे आनंद से ध्यान कर सकूं। कैसे करें, क्या समझना चाहिए, क्या भूल करते हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले लोगों के मन में ऐसी बात है कि जमीन पर बैठकर हमें ध्यान करना चाहिए। ऐसा नहीं है। आपको ध्यान आप बेड पर बैठकर कर सकते हैं, चेयर पर बैठकर कर सकते हैं, सोफा पर बैठकर कर सकते हैं। इस बात को क्लियर रखिए। आप ज़मीन पर बैठकर भी कर सकते हैं, लेकिन ज़मीन पर आधा घंटा बैठना अगर दिक्कत दे रहा है तो आप ज़मीन पर गादी लगाकर भी बैठ सकते हैं, आप ज़मीन पर आसन लगाकर भी बैठ सकते हैं और चेयर में, सोफा में, बेड पर भी बैठ सकते हैं। मैंने समझाया आगे आपको। फिर आप आंख बंद कीजिए।
आंख बंद के आंख बंद करने के बाद आप जो भी ध्यान कर रहे हो, मैं जो बता रहा हूँ ऐसा ध्यान करना है ये ज़रूरी नहीं है। आप जो भी ध्यान कर रहे हैं, जिस तरह से भी कर रहे हैं, जिसे भी फॉलो कर रहे हैं, उसे फॉलो कीजिए और उस ध्यान प्रक्रिया में अपने मन में अपने आप को डुबोइए। तो सबसे पहले क्या करना है? सबसे पहले आपको आंख बंद करके आप किसी भी धर्म अध्यात्म पथ को फॉलो करते होंगे, मुझे फॉलो करते होंगे, तो सबके वहाँ ओम की स्वीकृति तो है। कोई आपको दुनिया का कोई भी, दुनिया में कोई भी पथ हो आध्यात्मिक, जो हिंदुइज्म को फॉलो करता हो या कोई भी धर्म को फॉलो करता हो, वो आपको ओम के ऊपर कोई ऑब्जेक्शन नहीं लगाएगा। वो बोलेगा कि आप ओम का ध्यान कर सकते हो। तो सबसे पहले आप अपने ध्यान की जो प्रक्रिया करते हैं उससे पहले आपको आंख बंद करना है और फिर पांच बार मैं जैसे बोलूं उस तरह से ओम का नाद करना है, ओम को बोलना है। आंख बंद कीजिए, रिलैक्स हो जाइए। रिलैक्स हो गए, आपके दिमाग में विचार आएंगे कि अभी आधा घंटे बाद ये काम करना है, वहाँ जाना है, आज के दिन ये कार्यक्रम अटेंड करना है, ये काम खत्म करना है, बैंक जाना है, सब्जी लेने जाना है। सब विचारों को आने दीजिए, रोकिए नहीं। आप ऐसा अपने मन को मत समझाइए कि मुझे ध्यान करना है और मैं ध्यान करने बैठा हूँ, बैठी हूँ, मुझे कोई दूसरे विचार नहीं करने हैं, मुझे सिर्फ अपने ध्यान पर फोकस करना है। ये सब अपने माइंड को या बुद्धि को मत समझाइए। जितना आप समझाओगे उतना ही मन आपका भटकेगा, दूसरी दिशा में जाएगा। उसी वक्त मोबाइल भी बजेगा, उसी वक्त कोई डोरबेल भी बजाएगा, उसी वक्त आपको कोई इमरजेंसी काम याद आएगा, सब कुछ होगा। पंद्रह मिनट भूल जाइए, पंद्रह मिनट आप बैठे ध्यान करने के लिए, सब होने दीजिए। मोबाइल बज रहा है बजने दीजिए, दरवाजे पे कोई बेल मार रहा है तो भले पंद्रह मिनट तक वो बेल मारता रहे, घर का कोई दूसरा सदस्य घर का दरवाज़ा खोल देगा। तो आपको ध्यान करते वक्त जो भी विचार आते हैं या जो भी सिचुएशन आपके आसपास हो रही है होने दीजिए, आप समझ लीजिए वहाँ है ही नहीं, और फिर आपको ध्यान करना है। ध्यान कैसे करना है? पांच बार ओ, सिर्फ ओम बोलना है। ओ, जितना लंबा खींच सके उतना खींचिए, शॉर्ट भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं। ओ ओ ओम 5 बार हो गया। अब आप जो ध्यान कर रहे हैं उस ध्यान को भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं, आप 15 मिनट तक, आधे घंटे तक, या जितने मिनट आप करते हो उतने मिनट तक। मैं जो अपनी ध्यान प्रक्रिया जो मैंने सर्जित की है, मैं उसे आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ या आपको समझा रहा हूँ। 5 बार ओम बोलने के बाद आपको आंखें बंद करना है और ओम नमामि नमः ऐसा मन में गुंज करना है, नाद करना है। मन में मैं बोल रहा हूँ ओम नमामि नमः, ओम नमामि नमः, ओम नमामि नमः, ये आपको मन में बोलना है। और बोलते बोलते जब आपको लगे कि आप थक चुके हैं तो आप उस सिचुएशन में ओम नमामि नमः बोलना बंद करें और आप ओम की तरफ फोकस कर रहे हैं। आपके आँख के सामने अपनी आज्ञा चक्र, यानी आप जहाँ तिलक करते हैं आपके फोरहेड पर आप ओम को फोकस करें। ओम नमामि नमः, ओम नमामि नमः। आप नहीं थके हो और 27 बार से ज़्यादा ओम नमामि नमः हो गया हो तो उसके बाद आपको तुरंत आज्ञा चक्र पर यानी फोरहेड पर ओम को देखना है। जैसे आप ओम को देखने लगेंगे, इमेजिन करेंगे, धीरे धीरे आपका ध्यान पूरी शक्ति के साथ ध्यान केंद्रित होगा और आपके मन में उस वक्त फुल एनर्जी, पूरा उत्साह, पूरा आनंद आप महसूस कर पाएंगे। आप नाचने लगेंगे, आप गाने लगेंगे, दिल से आप तरोताज़ा होके 15 मिनट बाद खड़े होंगे। फिर से मैं प्रक्रिया को एक बार बता देता हूँ। 5 बार ओम बोलना है। ओम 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 ओम। उसके बाद ओम नमामि नमः, ओम नमामि नमः मन में रटन करना है, मन में चैंटिंग करना है। और ये 27 बार हो जाए या फिर आप 5 बार बोल के भी थक जाए तो आपको उसे स्टॉप कर देना है और फिर आपके फोरहेड पर फोकस करना है और ओम को इमेजिन करना है कि आपके सामने आपके फोरहेड पर ओम है, ओम की ऊर्जा है, और फिर आपको उस पर फोकस ध्यान रखना है।
आवाज़ आ रही है, सोच आ रही, विचार आ रहा है, काम याद आ रहा है, जाना है, सब कुछ आने दीजिए मन में, रोकिए मत उसे। जब भी आप रोकने की कोशिश करोगे वो चीज़ बढ़ेगी, वो विचार बढ़ेंगे, उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी और आप ध्यान अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे। तो पांच बार ओम बोलकर आप जो मन ध्यान करते हैं उस ध्यान प्रक्रिया को आप कर सकते हैं और मैंने जो ध्यान प्रक्रिया बताई उसे भी आप कर सकते हैं। Omkar का दिव्य चैतन्य और आशीर्वाद आप पर बना रहे, ऐसा मेरा आशीर्वाद है। ओम नमः, ओम नमः, ओम नमः।